प्रिय युवा साथियों, जय हिंद। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अंतर्गत इस समय जो विद्यार्थी B.A., B.Com, B.Sc, B.H.Sc, B.B.A., B.C.A. आदि की सेकंड ईयर की कक्षा में पढ़ रहे हैं, वे बार बार पूछ रहे हैं कि क्या वास्तव में इस बार उनकी परीक्षा में वस्तुनिष्ठ प्रश्न भी पूछे जाएँगे। आइए इसका हम आज फाइनल जवाब देने का आपको प्रयास करते हैं। यह करियर एडवाइस चैनल है, इसे आप सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए, इसके साथ सदैव बने रहिए, फायदे में रहेंगे। धन्यवाद। तो साथियों, एक बार पुनः सुन लीजिए कि पक्का इस बार सेकंड ईयर की परीक्षाओं में अवश्य ही वस्तुनिष्ठ प्रश्न पूछे जाएँगे। Objective questions will be asked in the examination of second year this year. First year में आपसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं पूछे गए थे। फर्स्ट ईयर में इस बार भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछने की कोई सूचना अभी तक नहीं है, लेकिन सेकंड ईयर में है। उच्च शिक्षा विभाग मध्य प्रदेश शासन की वेबसाइट पर सेकंड ईयर के मेजर, माइनर, इलेक्टिव आदि विषयों के जो सिलेबस जारी किए गए हैं, उन सिलेबस में एक कॉलम होता है परीक्षा के स्वरूप से संबंधित, उसमें स्पष्टतः लिखा गया है कि वस्तुनिष्ठ प्रश्न पूछे जाएँगे। ये वस्तुनिष्ठ प्रश्न अति लघुत्तरीय प्रश्नों को रिप्लेस कर रहे हैं, यानी अब जो पैटर्न हमारे सामने आया है वो है वस्तुनिष्ठ प्रश्न, लघुत्तरीय प्रश्न और दीर्घोत्तरीय प्रश्न। वस्तुनिष्ठ प्रश्न कितने आएँगे इसको लेकर यूनिवर्सिटी वाइज अलग-अलग संख्या हो सकती है। हो सकता है कि आपसे छह वस्तुनिष्ठ प्रश्न पूछ लें, हर वस्तुनिष्ठ प्रश्न एक अंक का रह सकता है। इस तरह से छह अंक के वस्तुनिष्ठ प्रश्न हो सकते हैं। कुछ यूनिवर्सिटीज में हो सकता है कि छह वस्तुनिष्ठ प्रश्न पूछे और प्रत्येक वस्तुनिष्ठ प्रश्न दो अंकों का हो, कुल बारह अंकों के हो सकते हैं। कुछ यूनिवर्सिटीज में पूरे बारह क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं वस्तुनिष्ठ बारह अंकों के लिए, लेकिन संभावना यही है कि पाँच छह वस्तुनिष्ठ प्रश्न आपसे पूछे जाएँगे और वस्तुनिष्ठ प्रश्न हर इकाई से ही पूछे जाएँगे। यह बड़ी न्यायसंगत बात है, तर्कसंगत बात है कि हर इकाई से ही प्रश्न पूछे जाने चाहिए। तो आप मान के चलिए कि आपकी सिलेबस की प्रत्येक इकाई से एक या दो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाएँगे। साथियों, सिलेबस बहुत बड़े-बड़े हैं और प्रत्येक इकाई में बहुत सारे चैप्टर्स हैं। अगर प्रत्येक चैप्टर के वस्तुनिष्ठ प्रश्न तैयार किए जाएँ तो सैकड़ों की संख्या में वस्तुनिष्ठ प्रश्न आपके बन सकते हैं। गहराई से पढ़िए, सूक्ष्मता से पढ़िए। वन लाइनर के रूप में वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को अभी से आप चैप्टर वाइज नोट करते जाइए और जितने भी अंकों के वस्तुनिष्ठ प्रश्न पूछे जाएं, छह अंकों के या किसी और के, उतने आपको पूरे के पूरे मिल जाएं। लघुत्तरीय प्रश्न की संख्या भी कम ज़्यादा हो सकती है। जैसे पिछली बार केवल आपसे चार प्रश्न पूछे गए थे और सात अंकों का एक प्रश्न पूछा गया था अधिकांश यूनिवर्सिटी में। लेकिन हो सकता है कि इस बार प्रश्न की संख्या बढ़ जाए, क्योंकि अब अति लघुत्तरी प्रश्न नहीं है। अगर अति लघुत्तरी प्रश्न के स्थान पर उतने ही प्रश्नों के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाएँगे, तब तो फिर सेकंड और थर्ड यूनिट डिस्टर्ब नहीं होगी, यानी सेकंड और थर्ड पार्ट लघु उत्तरी प्रश्नों वाला और दीर्घ उत्तरी प्रश्नों वाला डिस्टर्ब नहीं होगा। लेकिन अगर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन वाली पहले पार्ट में कुल अंकों की संख्या कम की जाती है तो ऐसी स्थिति में फिर आगे आपके प्रश्नों की संख्या और अंकों का विभाजन प्रभावित हो सकता है। हो सकता है कि अब आपसे चार की बजाय पाँच प्रश्न पूछें। यह भी हो सकता है कि प्रत्येक प्रश्न के अंक अलग अलग हों, सात की बजाय आठ अंक भी हो सकते हैं। अगर ऐसा होता है तो आठ पंजे चालीस अंक की यह परीक्षा हो जाएगी। और अगर मान लें कि अपन छह अंकों की ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन वाली परीक्षा हुई तो छियालीस अंक हो गई। अब सत्तर में से चौबीस अंक बचे हैं तो वो चौबीस अंक दीर्घ उत्तरी प्रश्नों के लिए होंगे। ऐसा होने पर दीर्घ उत्तरी प्रश्न बारह बारह अंकों के होंगे, जबकि पिछली बार वो पंद्रह पंद्रह अंकों के थे। और अगर मान लीजिए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस अति लघुत्तरी प्रश्नों को पूरी तरह से रिप्लेस करते हैं तो कुछ यूनिवर्सिटीज में दीर्घ उत्तरी प्रश्न पंद्रह पंद्रह अंकों के भी पूछे जा सकते हैं। तो हो सकता है कि आपसे पाँच प्रश्न पूछे जाएँ लघु उत्तरी, हो सकता है कि आपसे दो प्रश्न दीर्घ उत्तरी पूर्व की तरफ़ पूछे जाएँ, लेकिन उनके नंबर परिवर्तित हो सकते हैं। तो यह कुल मिलाकर आपका सिस्टम रह सकता है। जैसे ही कोई ऑथेंटिक और अंतिम जानकारी प्राप्त होगी तो हम आपको देंगे, लेकिन यह ऑथेंटिक है कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, लघु उत्तरी क्वेश्चन और दीर्घ उत्तरी क्वेश्चन आएँगे सेकंड ईयर में। तो सेकंड ईयर वाले हमारे युवा साथियों से अनुरोध है कि वे इस हिसाब से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को भी वो जरूर ही तैयार करें। ये महत्वपूर्ण बात आपके साथ साझा करने का अवसर मिला, इसके लिए करियर एडवाइस चैनल की संचालिका प्रीति गुलवानिया जिज्जी और उनकी परिश्रमी टीम के प्रति बहुत बहुत आभार। आप सभी को शुभकामनाएँ। पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। नमस्कार।